Hello friends, welcome to the my channel. आज की इस वीडियो में मैं photoshop के क्लास में आपको ये बताने वाला हूँ कि किसी भी इस टाइप के फ़ोटो से हम कैसे इसको इसमें चेंज कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इसमें कितने सारे शैडो हैं और इसमें कितने सारे हाईलाइट्स हैं। ऊपर से मेरे चारों तरफ से यहाँ पे शैडो लगा हुआ है, ठीक, और उसके साथ फेस को रिटच किया गया है, ठीक है। तो बिना देर किए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम photoshop को ऑन करते हैं, ठीक है। हमने photoshop को ऑन कर लिया और ये पिक मैंने पहले से लेकर रखा हुआ है, ठीक है। अब एक काम कीजिए, यहाँ पर आप एक लेयर बनाइए। लेयर बनाने के लिए कीबोर्ड से हम कंट्रोल जे को क्या करते हैं, प्रेस करते हैं। कंट्रोल जे को दबाइए, देखिए यहाँ पे कंट्रोल जे से क्या हुआ, एक न्यू लेयर आ गया, ठीक है। अब इस लेयर को आप राइट क्लिक करके यहाँ से कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर दीजिए। आप इस लेयर 1 पे जाकर आप इसको कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर दीजिए, ठीक। जैसे आप देख रहे हैं ये आइकन बन गया, यानी ये हमारा ये क्या हुआ, कन्वर्ट हो गया, ठीक। उसके बाद हमें जाना है फिल्टर, कहाँ जाना है, फिल्टर, ठीक, render lighting effect, filter render lighting effect, ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर आते ही देखिए ऑटोमेटिक ये बन गया स्पॉट, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंग जैसे आपको करना है, जैसे हमें इतना पे अच्छा लग रहा है तो मैं इतने पे करते रहा हूँ, ठीक है। आप यहाँ से कर सकते हैं, और आप चाहें तो ये कलर ना लेके यहाँ बहुत सारे कलर का ऑप्शन भी है, यहाँ से आप जाके देख लीजिए, जिस कलर में अच्छा लगे आपको वैसे कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये देखिए जहाँ से जो मन करे वो कलर आप यूज कर लीजिए, जैसे आपको अच्छा लगे यहाँ से आप उसकी सेटिंग कर सकते हैं, ठीक। फिर से चाहे आप ब्लू में ले जा सकते हैं, ब्लू कलर भी बहुत अच्छा इफेक्ट देता है, ठीक है। इस ब्लू को आप ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। या बहुत सारा ये कैंसिल कर दीजिए, आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक। हमारे ये क्या हुआ, इतना बन के रेडी है, ठीक है ना। चलिए इतना रेडी होने के बाद आप यहाँ शैडो घटा सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं, ये भी चीज़ याद रखिएगा। अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिए। गुड, यहाँ तक अच्छा लग रहा है, मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। उसके बाद ओके करते हैं, ठीक है। ये हमारा प्रोसेसिंग हो रहा है, कुछ समय लगता है प्रोसेसिंग होने में, ठीक है। हो जाओ हो जाओ जल्दी से, प्रोसेसिंग होने में समय लग रहा है तो घबराना नहीं है, क्योंकि इस पर जो हमने इफेक्ट लगाया था वो क्या हो रहा है, अप्लाई हो रहा है, तो थोड़ा समय लग सकता है। अब देखिए हमारे इफेक्ट तैयार हो गया। अब हमें कीबोर्ड से दबाना है कंट्रोल शिफ्ट आल्ट, ठीक है, और ई, कंट्रोल शिफ्ट आल्ट ई, ठीक है। अब देखिए कंट्रोल शिफ्ट आल्ट ई दबाने से क्या होगा, मेरा एक नया लेयर बन गया यहाँ पे, ठीक। अब इस लेयर को एक्टिव कर देना है और कंट्रोल एल से इसका लेवल बढ़ा लेना है, जैसे आपको लेवल चाहिए वैसे बढ़ा लीजिए, जितना आपको चाहिए उतना बस, ठीक। या छोड़ दीजिए, या कर्व टूल कंट्रोल एम दबा के कर्व ऑन कीजिए और यहाँ से इस पर जो कलर आपको ब्राइट करना है यहाँ पे इसको केवल ऐसे बढ़ा लीजिए, ठीक है ना। ये हमने बढ़ा लिया, ये खूबसूरत लग रहा है यहाँ से, आप खुद देख सकते हैं, ठीक है। अप्लाई कर दीजिए, ठीक। अब देखेंगे पहले से मेरा फ़ोटो क्या हुआ, अच्छा बन चुका है, ठीक। अब हमें इस लिप पे काम करना है, ठीक है ना। इस लिप पे काम करने के लिए आपको सबसे पहले pen tool को लेना पड़ेगा। तो हम कीबोर्ड से पी दबाएंगे तो ये pen tool आ जाएगा मेरा। अब देखिए मैं pen tool से इसको लिप को सिलेक्शन दे रहा हूँ, आप भी सेम ऐसे ही करेंगे, इसके लिप को सिलेक्शन देंगे, जैसा कि देख पा रहे होंगे। मैं आप लिप को क्या कर रहा हूँ, सिलेक्शन दे रहा हूँ, ठीक है। पहला सिलेक्शन मेरा हो गया, अब दूसरा सिलेक्शन देते हैं। आपका ये रिटच बहुत काम करेगा। देखिए ये हो गया ना। अब इसे राइट क्लिक करते हैं, मेक सिलेक्शन, 5 फेदर रेडियस 5 करके ओके कर दीजिए, ठीक है। ये हो गया, यहाँ तक हमें लग रहा है कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है ना। अब हम जाएंगे इस पर, इस आइकन पे आइए, इस पर क्लिक कीजिए और सॉलिड कलर जाइए और जिस कलर का आप लिप चाहते हैं वैसे ले लीजिए। तो मान लीजिए हमें पिक्चर के अकॉर्डिंग जो लिप था वही चाहिए, ठीक। तो ये कलर का लिप था, ठीक है। अब यहाँ आप जाते हैं और नॉर्मल से आप डिजॉल्व करके यहाँ से चेक कर लिए कौन सा अच्छा लग रहा है, ठीक। मल्टीपल कलर बर्न, ठीक है, लाइनर ब्लर, ठीक है, देख लीजिए कौन सा अच्छा आपको लग रहा है। ये देख सकते हैं, तो खूब कुछ अच्छा लग रहा है, ये भी सही है, हाँ इसको रहने दिया, मल्टीपल सही लग रहा है, ठीक है ना। ये मल्टीपल सही हो गया, हमें भी अच्छा लग रहा है, आपको भी अच्छा लग रहा होगा, ठीक। अब इसी पे जाकर हमें राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करके ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाना है, ठीक। और इस ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाके आप इसको एक्टिव कर देना है और आल्ट बटन दबाकर, ठीक है, ध्यान से देखिए, इधर आल्ट बटन दबाना है और इसको इधर ड्रैग करना है। अब नीचे वाला देखिए, अब इस पर थोड़ा सा नेचुरल लुक आ रहा है, इस पर ध्यान से देखिए, इस पर लग रहा, हाँ ठीक है, अब इसको ओके कर दीजिए। देखिए इसमें नेचुरल लुक आ गया। अब पहले आपने फ़ोटो देखा था कैसा था, अब ये फ़ोटो देख सकते हैं। ठीक, अब आप देख सकते हैं पहले मेरा फ़ोटो ऐसे था, ऐसे बनाया, सेम वही फ़ोटो मैंने बनाकर आपको दिखाया। ठीक है, I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। हर सैटरडे और संडे को आपको photoshop या कंप्यूटर से रिलेटेड सारी जानकारियाँ मिलेंगी। बाकी दिन आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के रिलेटेड सारी जानकारियाँ मिलेंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइए। Thank you for watching.